गुड मॉर्निंग दोस्तों, welcome to the mechanical tutor group. ये मेरा चैनल है। आज से मैंने इस चैनल को, यूट्यूब चैनल को बनाया है और जैसा कि बहुत बच्चों का रिक्वेस्ट आ रहा था उसके बेसिस पे मैंने क्लासेस का इनिशिएटिव स्टार्ट किया है। मैकेनिकल क्लासेस मैं अरेंज करूँगा यहाँ से। और सबसे बड़ा इशू ये है कि आज के लॉकडाउन में बच्चों के लिए सोर्सेज अवेलेबल नहीं हो पा रहे हैं, उनको राइट कंटेंट नहीं मिल पा रहा है, सही से वो डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं कि यूट्यूब में किसके थ्रू पढ़ना है, किसके थ्रू नहीं पढ़ना है। इवन कोई सा भी चैनल हो, कोई सा भी ट्यूटर हो, तो उनको यही नहीं समझ आ रहा किसको हम फॉलो करें, किसको फॉलो नहीं करें। इसीलिए मेरे पास भी बहुत बच्चों की रिक्वेस्ट आई थी, बहुत स्टूडेंट्स के मैसेज आए थे, कॉल भी आए थे कि सर क्लासेस कैसे भी करके ऑर्गेनाइज करो। तो बड़ी मुश्किल से मार्केट से सारी चीज़ें क्या की अरेंज की हैं। उसके बेसिस पे मैंने एक यूट्यूब चैनल बनाया है Mechanical Tutor करके, और यहाँ पे मैं सारा सिलेबस आपके लिए डिस्कस करूँगा, कोई भी चार्ज नहीं होगा, सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा। ईच एंड एवरी पॉइंट हम डिस्कस करेंगे, इतना क्लियर है। उसके बाद <clears throat> सबसे पहले आज के सेशन में, आज के सेशन में हमको क्या पढ़ना है, सबके दिमाग में तो ये होगा, लेकिन आज के सेशन में हम कुछ पढ़ेंगे नहीं। क्यों? क्योंकि पढ़ने से ज़्यादा ज़रूरी है कि हमको कैसे पढ़ना है। हमको पहले ये जानना होगा कि कोई भी Exam अगर हमको क्रैक करना है या फिर कोई भी Exam को हमें पास करना है तो उसके लिए हमें किस तरीके से पढ़ाई करनी है, क्या प्लानिंग करनी है, क्या स्ट्रेटजी बनानी है, ये ज़्यादा ज़रूरी है जानना। तो आज के सेशन में मैं आपको बस इतना ही बताऊंगा कि किस तरह से पढ़ाई करनी है, कैसे अपने आप को पढ़ाई के टच में रखना है, स्टडी के टच में रखना है, मोटिवेट करके रखना है और कैसे चीज़ों को आसान करना है। क्लियर है? <clears throat> तो बाकी आप लोग सब कैसे हैं? आशा करता हूँ सब लोग ठीक होंगे। सबसे पहली चीज़ तो ये करनी है, घर में ही रहना है, अच्छे से पढ़ाई में ध्यान लगाना है। दूसरी चीज़, इतना भी नहीं पढ़ना है जितना सब लोग बोलते हैं कि दिन रात पढ़ो, दिन रात पढ़ो। दिन रात पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है, मोर देन सफिशियंट है अगर आप फाइव टू सिक्स आवर्स अगर पर डे पढ़ रहे हो। लेकिन ये बहुत ज़रूरी है पढ़ना कि हमको five to six hours continuously पढ़ना है, डेली पढ़ना है। ऐसा नहीं है एक दिन दस घंटे पढ़ लिए, दो तीन दिन पढ़े नहीं, तो उसका कोई भी आउटपुट नहीं रहता, सारी चीज़ें क्या हो जाती हैं, जीरो हो जाती हैं। इतना क्लियर है सबको? तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे जानेंगे कि किस तरह से हमको स्मार्ट तरीके से पढ़ाई करनी है, हमारा समय कम लगे और कंटेंट को हम ज़्यादा से ज़्यादा कवर कर सकें। क्लियर है ना? क्योंकि किसी भी Exam को क्लियर करने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है राइट स्ट्रेटजी, राइट प्लानिंग और right selection of the content. हम बहुत ज़्यादा चीज़ें पढ़ेंगे तो हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा उस कंटेंट को दिमाग में स्टोर करना। सबसे पहली चीज़ ये दिमाग में रखनी है और बहुत ज़्यादा एडिशनल चीज़ें नहीं पढ़नी है, वही चीज़ें पढ़नी है जो Exam में बार बार पूछी जा रही हैं, बार बार Exam में जो चीज़ें आती हैं उन्हीं को हमें टच करके पढ़ना है। क्लियर है इतना? <clears throat> इधर देखो, तो हमारा मेन फोकस रहेगा कौन से Exam पे, GATE Exam पे। तो GATE Exam पे हमारा मेन फोकस रहेगा, क्योंकि यहाँ पे मेरे पास रिक्वेस्ट आई थी बच्चों की, सर GATE का Exam देना है, GATE के Exam के लिए क्या करना है, कैसे पढ़ाई करनी है, किस तरह से प्लानिंग करके पढ़ना है, किस तरह से नोट्स बनाने हैं, क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि बच्चे तो यहीं पे उलझ जाते हैं कि हमको क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है। ठीक है, तो मैं आज के सेशन में आपको ये क्लियर कर दूंगा कि किस तरह से पढ़ना है, और आज के बाद मुझे नहीं लगता किसी को भी कोई डाउट होगा। अगर किसी को फिर भी कोई डाउट होता है, कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करो कि सर ये प्रॉब्लम आ रही है, ये प्रॉब्लम नहीं आ रही है। मैं कोशिश करूंगा कि इसी क्लासेस को मैं जल्दी से जल्दी इस क्लासेस को लाइव क्लासेस में कन्वर्ट कर दूं। लॉकडाउन की वजह से मैं बहुत सारी चीज़ अरेंज नहीं कर पा रहा हूं, तो जितना मेरे से पॉसिबल था मैंने उतना कर दिया है। बाकी का मैं कोशिश करूंगा आगे आने वाले टाइम में कि ये क्लासेस को लाइव क्लासेस में कन्वर्ट कर सकूं, ताकि बच्चों के डायरेक्ट कॉन्टैक्ट हमसे बने रहें और बच्चों के लाइव हमारे क्वेरीज हम क्या करते रहें, वहीं की वहीं क्लियर करते रहें। क्लियर है? तो इधर देखना, तो मैं यहाँ पे GATE पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से मैं डिस्कस करूंगा। जैसे लिखा हुआ है GATE 2021 सब लोग देने वाले हैं, जो भी लोग देने वाले हैं तो यहाँ पे फोकस करना है। जो नहीं देने वाले हैं 2022 में देने वाले हैं, वो भी आराम से सुने, वो भी आराम से देखें, इस वीडियो को पूरा एंड तक देखें। हाँ, ये ज़रूर है कि 15-20 मिनट का वीडियो होगा लास्ट, हार्डली हार्डली, बट ये वीडियो तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा एफिशिएंट होने वाला है, बहुत ही ज़्यादा एफिशिएंट होने वाला है, क्योंकि हम यहाँ पे सीखेंगे हमको पढ़ना कैसे है। पढ़ते तो सब है, लेकिन Exam तो कुछ लोगों का क्लियर होता है। वो तरीका हमको समझना है कि किस तरह से पढ़ाई करनी है, कितने घंटे पढ़ना है, किस सब्जेक्ट को पहले पढ़ना है, किसको नहीं पढ़ना है। तो ये सारी चीज़ें हम क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। तो ज़्यादा समय खर्च नहीं करते हुए यहाँ पे हम देखते हैं कि GATE 2021 की अगर मैं बात करता हूँ तो ये पेपर 100 मार्क्स का होता है, सब जानते होंगे 100 मार्क्स, क्लियर है ना। इसको दो सेक्शंस में डिवाइड किया हुआ होता है, पेपर में ही आता है डिवाइड करके। एक सेक्शन जो होता है वो सेक्शन होता है हमारा टेक्निकल सेक्शन, टेक्निकल सेक्शन, और दूसरा जो सेक्शन होता है वो होता है non technical section, non technical section. Clear है ना। अब टेक्निकल का मतलब है जो हमारी कोर सब्जेक्ट है, जैसे Mechanical Engineering की बात करेंगे तो Mechanical Engineering में जो कोर सब्जेक्ट है, जैसे thermodynamics, strength of material, theory of machine, production engineering, IC engine, RAC, power plant, heat and mass transfer, तो ये सारी सब्जेक्ट यहाँ पे कोर टेक्निकल में आती है। नॉन टेक्निकल में बेसिक इंजीनियर, बेसिक हमारी जनरल इंग्लिश आती है, उसके बाद रीजनिंग एंड एप्टीट्यूड आता है। तो ये सारे पो-, दोनों पोर्शन हमारे क्या सेपरेट आते हैं, पेपर में भी इसी तरह सेपरेट पूछे जाते हैं। लेकिन हमको ये ज़रूरी है जानना कि ये 100 मार्क्स का कैसे डिवाइड किया हुआ है weigtage को। तो weigtage किस तरह डिवाइड किया है, यहाँ पे आएगा 85 मार्क्स का, कितने मार्क्स का, 85 मार्क्स, क्लियर है इतना। और यहाँ पे आएगा 15 मार्क्स, क्लियर है। और ये 15 मार्क्स, यहाँ पे 85 मार्क्स, तो इस 15 मार्क्स को हमें पहले पता करना है इसमें आता क्या है। तो इसमें आता है जनरल एप्टीट्यूड and reasoning, and reasoning. उसके बाद आती है जनरल इंग्लिश, जनरल इंग्लिश। अब बहुत लोगों के दिमाग में ये ख्याल आता है सर इसको पढ़ना कहाँ से, कहीं से नहीं पढ़ना है। बाकी जब बेसिक सा common sense basis aptitude reasoning आएगा तो सबको समझ आता है, लेकिन ऐसा जरूरी नहीं है कि नहीं पढ़े, पढ़ना तो पड़ेगा, बट हमको उसी Exam के पैटर्न को फॉलो करके पढ़ना है, उसी Exam के पैटर्न को समझना है, किस लेवल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ऐसे ही क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी है तो बड़ा आसान हो जाएगा। क्लियर है? उसके बाद यहाँ पे हम मेन डिस्कस करते हैं क्योंकि इसका weigtage बहुत ज़्यादा है और यहाँ पे लोग कंफ्यूज होते हैं क्योंकि यहाँ सब्जेक्ट्स भी बहुत ज़्यादा है, तो यहाँ लोगों को यही नहीं पता चल पाता कि किस सब्जेक्ट को कैसे पढ़ना है, किस सब्जेक्ट को सबसे पहले पढ़ना है। अगर ये चीज़ क्लियर नहीं हुई तब प्रॉब्लम आती है, क्योंकि हम सब्जेक्ट अच्छा, किसी सब्जेक्ट में हमारा अच्छा मन लग रहा है लेकिन हो सकता है उससे पेपर में पूछा ही नहीं जा रहा हो ज़्यादा, तो ऐसा हमारे मन के ऊपर नहीं है, हमको यहाँ पे इंटरेस्ट भी वही बनाना है जो Exam पॉइंट ऑफ व्यू के लिए क्या हो, इंपॉर्टेंट हो। क्लियर है इतना? इधर देखो तो यहाँ पे मैं दो सेक्शन में इसको डिवाइड कर रहा हूँ, पेपर में नहीं होता बट मैं अपनी आसानी के लिए इसको क्या करूँगा, डिवाइड करूँगा। और वो क्या है, एक तो कोर टेक्निकल की बात करूँगा, कोर टेक्निकल, क्लियर सबको, और एक मैं बात करूँगा किसकी, इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स की, इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स। क्लियर है? यहां देखना कोर टेक्निकल की अगर हम बात करते हैं तो ये इसका weigtage होता है ऑलमोस्ट सेवेंटी मार्क्स। इसका मतलब इसमें जो सब्जेक्ट होंगी, कितनी सब्जेक्ट होती हैं, किसी भी ब्रांच को उठा लो, यहाँ पे यहाँ पे हम मैकेनिकल का डिस्कस करेंगे तो मैकेनिकल में ऑलमोस्ट ट्वेल्व सब्जेक्ट्स हैं जो GATE में पूछता है। क्लियर है? बारह सब्जेक्ट सत्तर नंबर की आएंगी, तो यहाँ से सब बता सकते हैं एक सब्जेक्ट का जो मार्क होगा, एवरेज हम निकाल रहे हैं, एक सब्जेक्ट का जो मार्क होगा वो सेवेंटी डिवाइड बाई ट्वेल्व कर दूँ तो किसके बराबर आएगा, ऑलमोस्ट सिक्स मार्क्स के बराबर आएगा। सबको क्लियर है? इसका मतलब एक चीज़ तो क्लियर हो गई कि एक सब्जेक्ट को अगर मैं पढ़ता हूँ तो मैक्सिमम छः नंबर स्कोर कर सकता हूँ, हम एवरेज की बात कर रहे हैं अभी। तो इसका मतलब ये हुआ कोई सी भी अगर सब्जेक्ट उठाता हूँ मैं सिक्स नंबर स्कोर करूँगा, क्योंकि सिक्स नंबर का पूछा जा रहा है। ऑन एन एवरेज हमने अभी क्या किया, मेजर किया है। क्लियर है? अब यहाँ पे देख लेते हैं एक बार, ये इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स कितने मार्क्स का आएगा, कि अगर यहाँ 85 है, इसमें से 70 घटाओगे तो कितना बचा, ऑलमोस्ट 15 मार्क्स। और मैं बार बार यहाँ ऑलमोस्ट लगा रहा हूँ, याद रखना, ऑलमोस्ट का मतलब है ये 100% श्योर नहीं है कि 15 का ही आएगा, क्योंकि आजकल का पैटर्न का थोड़ा वेरिएशन चल रहा है। पिछले 3-4 साल से इसको 15 से 1-2 नंबर रिड्यूस भी कर देता है, कभी-कभी 15 का पूछता है, कभी-कभी 13-14 नंबर का भी पूछता है। इसीलिए कि इसका हम ऑन एन एवरेज 15 मार्क्स लेते हैं। हो सकता है इसमें भी लाई करेगा, रेंज होगी जो कहाँ से कहाँ तक होगी, 13 टू 15 मार्क्स। 13 से कम तो बहुत कम रेयर केसेज में पूछता है, आज तक नहीं पूछा, बट हाँ 13 से 15 नंबर का पूछता है।
क्या इतना क्लियर है? अब इधर देखना, सबको विजुअलाइज हो गया होगा। ये मैंने जैसे ये चार्ट बनाया इससे सबको क्लियर होने लगी होगी पिक्चर कि अगर मैं यहाँ पे इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स अकेला एक सब्जेक्ट पढ़ता हूँ तो मैं यहाँ पे पंद्रह नंबर का ऑलमोस्ट स्कोर करूँगा। मीन्स एक सब्जेक्ट को पढ़ने में जितनी एनर्जी लगाऊंगा वहाँ से स्कोर क्या आ रहा है, ज़्यादा आ रहा है। लेकिन उसी एनर्जी को मैं यहाँ किसी सब्जेक्ट में लगाता हूँ तो छः नंबर ही स्कोर कर सकता हूँ। इसका मतलब ये छः नंबर, ये फिफ्टी नंबर, इसको पढ़ूंगा तो ऑलमोस्ट दो से ढाई गुना ज़्यादा स्कोर कर सकता हूँ। क्लियर है? तो यहाँ से एक चीज़ तो हमको क्लियर हो गई कि ये जो सब्जेक्ट है गेट पॉइंट ऑफ व्यू के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, याद रखना। ये क्या है, स्टार मार्क कर लो, और ये है हमारा most important subject, most important subject किसके लिए, गेट पॉइंट ऑफ व्यू के लिए। क्लियर है ना? हर Exam का अलग पैटर्न है। अभी हम यहाँ गेट के लिए डिस्कस कर रहे हैं, मैं हर Exam के लिए डिस्कस करूंगा वन बाई वन। आज के सेशन में हर Exam का नहीं हो पाएगा क्योंकि उसके लिए टाइम चाहिए। तो मैं चाहता हूं कि कोई से भी Exam की अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उसके लिए पहले इसको जानना बहुत ज़रूरी है कि कैसे मैं अपना बेस को स्टार्ट करूं पढ़ने का। क्लियर है ना? इतना क्लियर सबको? ये सब्जेक्ट क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है according to weigtage point of view, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा नंबर का पूछा जा रहा है। अब दूसरी चीज़, मैं यहाँ पे इसका एक और इंपॉर्टेंस बता रहा हूँ। एक और इंपॉर्टेंस क्या है? इंपॉर्टेंस ये है कि अगर मैं इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स को अच्छे से नहीं पढ़ूंगा तो यहाँ पे बहुत सारी कैलकुलेशन होती है। जैसे हम मैथमेटिक्स में अगर बात करते हैं तो वहाँ कैलकुलस नाम का एक चैप्टर आता है, जिसमें डिफरेंशिएशन, इंटीग्रेशन सारी चीज़ें हम डिस्कस करते हैं, वेक्टर कैलकुलस, बाकी लेप्लास ट्रांसफॉर्मेशन, आगे कॉम्प्लेक्स फंक्शंस और डिफरेंशियल इक्वेशंस के सॉल्यूशंस, ये सारी चीज़ें अगर हमको अच्छे से नहीं आती तो यही सारी मैथमेटिक्स ये टेक्निकल सब्जेक्ट्स में भी यूज होती है। जैसे ही हम डेरिवेशंस करने जाते हैं तो ये मैथ्स का यूज आ जाता है बीच में, फिर यहाँ पे हमको पता नहीं चल पाता ये आया कहाँ से, क्योंकि मैथ हमारा वीक हो जाता है। अगर मैथ स्ट्रांग होगा तो ये सारे सब्जेक्ट ऑटोमेटिकली स्ट्रांग हो जाएंगे। यकीन मानो किसी को कुछ भी याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सारी चीज़ें बड़ी आराम से समझ में आएंगी। इतना क्लियर है सबको? इधर देखो, तो इसके दो इंपॉर्टेंस हैं कि ये हेल्प करेगा कहाँ, to understand the concept of technical subjects. Clear है? इसका मतलब ये हुआ ये मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, इसको पढ़ना है। अब प्रॉब्लम ये आती है, सर पढ़ना कैसे, क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है। कोई टेंशन नहीं लेनी। आज के बाद सारे सब्जेक्ट्स को मैं वन बाई वन डिस्कस करूंगा। मैं दो सब्जेक्ट पैरेलली चलाऊंगा, एक इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स और उसके साथ एक और टेक्निकल सब्जेक्ट। किसी को कोई टेंशन नहीं लेनी। डेली एक मैथ की क्लास होगी, एक हमारी क्या होगी, किसी टेक्निकल सब्जेक्ट की क्लास होगी। जैसे ही मैथ खत्म हो जाएगा फिर मैं दो सब्जेक्ट पैरेलली चलाऊंगा। क्लियर है? एक एक घंटे, आधा आधा घंटे, चालीस चालीस मिनट के हम क्या करेंगे, हम 40-40 मिनट के सेशन रखेंगे और आराम से पढ़ेंगे, हमारे पास समय बहुत है। आज से भी अगर किसी ने प्लानिंग करके पढ़ाई शुरू कर दिया तो 101% उसका क्या है, सिलेक्शन होना है। बट जो चीज़ फॉलो करने के लिए बोल रहे हैं वो करनी है। अगर ऐसा करोगे तो 100% तुम्हारे सिलेक्शन होने के चांसेज हैं। क्लियर है ना? क्योंकि प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है अगर हम अपने आप को क्या करते हैं, उसी तरह से प्रिपेयर कर लेते हैं। इतना क्लियर है? इधर देखो, तो इसका इंपॉर्टेंस हमको समझ आ गया। अब हमको यहाँ पे देखना है कि सर यहाँ तो सब्जेक्ट हमारे 12 हैं, इस 12 सब्जेक्ट में से कौन से सब्जेक्ट को अच्छे से पढ़ें, कौन से को अच्छे से नहीं पढ़ें। क्या सबका weigtage 6 नंबर आता है क्या? बिल्कुल नहीं, हमने सबका weigtage तो बोला नहीं, हमने तो ऑन एन एवरेज निकाला है किसी भी एक सब्जेक्ट का। लेकिन अब मैं इंडिविजुअली चेक करूंगा कि किसका सबसे ज़्यादा weigtage आता है। क्लियर है ना? तो इसके लिए क्या करना है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस लेने, 20 साल के MECHANICAL ENGINEERING के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस उठाओ और हर साल देखो किस सब्जेक्ट से कितना पूछा जा रहा है। ऐसे ही सब्जेक्ट वाइज क्या करो, एनालिसिस करो। वहां से तुमको अपने आप विजुअलाइज हो जाएगा कि कौन सा सब्जेक्ट हमारा सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्लियर है ना? कौन सा सब्जेक्ट हमारा क्या है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और जो सब्जेक्ट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उसे फर्स्ट प्रायोरिटी में रखना है कि उस सब्जेक्ट को बहुत अच्छे से स्ट्रॉन्ग करना है, क्योंकि उसका weigtage भी सबसे ज़्यादा है, उससे क्वेश्चंस भी ज़्यादा पूछे जाएंगे, उससे मैक्सिमम मार्क्स का भी आएगा। तो इसीलिए हमको उस सब्जेक्ट को लाइटली नहीं लेना है। क्लियर है ना? तो यहाँ से सबको क्या काम करना है, पढ़ने से पहले सबको एक काम करना है, और इससे देखना बड़ा मज़ा आएगा, पढ़ने में भी बड़ा मज़ा आएगा, इंटरेस्ट बनेगा कि हाँ अब हमको चीज़ें पता चल रही हैं, कौन सा सब्जेक्ट हम पढ़ रहे हैं तो उसके क्वेश्चंस भी आ रहे हैं, और क्वेश्चन आ रहे हैं तो हमें करने में भी क्या लगेगा, अच्छा लगेगा। क्लियर है ना? तो यहाँ से इन सारी 12 सब्जेक्ट्स का हमें क्या बनाना है, प्रायोरिटी लिस्ट बनाना है। ये सब तो कर लोगे, इतना तो खुद ही करना है। क्लियर है ना? ये प्रायोरिटी लिस्ट बनानी है और प्रायोरिटी लिस्ट बना के इसे weigtage पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से बनाना है, अकॉर्डिंग टू weigtage, क्योंकि यहाँ इंपॉर्टेंट क्या है, अकॉर्डिंग टू weigtage, क्योंकि यहाँ पे हमको बहुत ज़्यादा रिसर्च नहीं करनी है, हमको यहाँ पे Exam क्रैक करना है सबसे पहले। और Exam क्रैक करने का सिर्फ एक ही तरीका है, जो Exam में पूछा जा रहा है उसे ही डायरेक्टली पढ़ो, उसे ही डायरेक्टली स्ट्राइक करो। अगर इधर से उधर भगोगे तो ना तो चीज़ें हमें समझ में आएंगी और ना हम चीज़ों को अच्छे से कर पाएंगे। क्लियर है? इधर देखो, तो प्रायोरिटी लिस्ट बनाएंगे 1 2 3 एंड सो ऑन। क्लियर है ना? अब लेकिन दिक्कत यह है कि सर क्या मैं इस सब्जेक्ट को अगर पढ़ लेता हूँ तो मुझे सारा सब कुछ एक ही बार में याद हो जाएगा? सबसे बड़ा इशू ये आता है कि लोग पढ़ लेते हैं, सारे सब्जेक्ट हम भी पढ़ाते हैं, और लोग उस समय तो बड़े आराम से बोलते हैं कि सर अब तो बहुत कुछ समझ आ गया, क्वेश्चंस भी हो रहे हैं, लेकिन वही एक दो महीने बाद जब वही सब्जेक्ट का क्वेश्चन अगर पूछते हैं, कंसेप्ट पूछते हैं, तो लोग क्या हो जाते हैं, बेहोश से हो जाते हैं। अब क्या हुआ, समझ आ रहा है नहीं मैं क्या बोल रहा हूँ? इसका मतलब ये हुआ कि अब चीज़ों को हमें इस तरह से पढ़ना है कि वो लॉन्ग टर्म तक ज़्यादा याद रहे। क्लियर है ना? वो लॉन्ग टर्म तक ज़्यादा याद रहे। क्या इतना क्लियर है सबको? मैंने ये जो चीज़ डिस्कस की है क्या सबको क्लियर है? ये 15 मार्क्स का weigtage है, इसको भी उतना ही इंपॉर्टेंस देना है जितना इतना दे इसको देना है। अब मैं इसको बताऊंगा कि डेली कैसे पढ़ना है, किस सब्जेक्ट को कितना टाइम देना है और किस सब्जेक्ट को कितना टाइम नहीं देना, किसके नंबर ऑफ रिवीजन्स कितने करने हैं, किसके नहीं करने। क्या ये क्लियर है सबको? इधर देखो, अब आती है कि सब्जेक्ट को कैसे हमको रिवाइज करना है। क्लियर है ना? इधर देखो, अभी हमने बोला कि इंजीनियरिंग मैथ्स में तीन सेक्शन बनाऊंगा, यहाँ देखना बड़ा मजा आएगा। इस तरह से अगर फॉलो करके चलते हो अपने आप एक महीने के अंदर आपको कॉन्फिडेंस दिखने लगेगा, हर सब्जेक्ट में कॉन्फिडेंस दिखने लगेगा और हर सब्जेक्ट को तुम बड़े आराम से समझोगे। यहाँ कुछ भी याद नहीं करना, ये टेक्निकल सब्जेक्ट है, याद करके काम नहीं चल रहा है। यहाँ चीज़ों को ग्रेस्प करना है, चीज़ों को समझना है, जितनी ज़्यादा समझ आएंगी वो लॉन्ग टर्म तक याद रहेंगी। क्लियर है ना सबको? तो इधर देखो, मैं तीन चीज़ें बनाऊंगा, यहाँ पे तीन सेक्शंस बना रहा हूँ। एक सेक्शन तो ये है टेक्निकल सब्जेक्ट का, टेक्निकल सब्जेक्ट कोई एक सब्जेक्ट इंडिविजुअली उठानी है। दूसरा हमारा मैथमेटिक्स का, मैथमेटिक्स, और तीसरा हमारा जो सेक्शन बताया था नॉन टेक्निकल। लोग यहाँ गलती कर जाते हैं नॉन टेक्निकल सेक्शन में कि इसको लाइटली ले जाते हैं, पढ़ते ही नहीं है, बिल्कुल पढ़ते ही नहीं है। और जो लोग इसको बिल्कुल ही नहीं पढ़ते उनके यहीं पे नंबर क्या हो जाते हैं, रिड्यूस हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि ये 15 मार्क्स का है, अगर बिल्कुल नहीं पढ़ोगे तो कोई भी इतना सूरमा नहीं है, कोई भी इतना सूरमा नहीं है कि बिना पढ़े नंबर ले। क्लियर है ना? चीज़ें आती तो सबको हैं, लेकिन यहाँ Exam में उसे एक्यूरेसी के साथ करना है। लोग सोचते हैं क्या है, कुछ भी नहीं है, जैसे पढ़ा तो सबने प्लस वन प्लस टू का सब कुछ है, लेकिन आता कितना है, कुछ भी नहीं आता। इसका मतलब ये है कि practice makes the man perfect. अगर उसी चीज़ को तुम बार बार पढ़ोगे, उसी चीज़ को डेली पढ़ोगे, तो वो लॉन्ग टर्म तक याद रहेगी। क्लियर है ना? मैं ऐसा इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि लोगों को प्रॉब्लम आती है। हमने प्रॉब्लम को क्या है समझा है। क्लास में भी जब हम पढ़ाते हैं चीज़ों को तब बच्चे बोलते हैं सर बहुत मज़ा आया, बहुत अच्छा लगा, सब कुछ अच्छे से समझ आ रहा है। लेकिन वही चीज़ जब मैं एक दो महीने बाद जब मैं रिव्यू लेता हूँ, क्लास में पढ़ा रहे हैं कोई सब्जेक्ट, उससे बैक साइड वाले जब सब्जेक्ट हम पूछने लग जाते हैं, एक दो महीने जो पढ़ाया हुआ है उसमें बच्चों को फिर कुछ भी नहीं याद रहता। इसका मतलब जब हम पढ़ा रहे थे तब तो सब समझ आ गया था, उसके बाद ऐसा क्या हुआ, उसके बाद की जो स्टोरी है वही यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं और बहुत ही मज़ा आएगा। इसे बड़े आराम से देखना, पूरा वीडियो देखना है, बीच में मिस नहीं करना है, नहीं तो कितना भी पढ़ लो कोई फ़ायदा नहीं है उसका। क्लियर है ना? इधर देखो, इसका मतलब ये जो नॉन टेक्निकल सेक्शन है, कुछ भी उठाओ, रीजनिंग उठाओ, एप्टीट्यूड उठाओ उठाओ या फिर जनरल इंग्लिश पढ़ो, डेली इसको वन आवर देना है। डेली बेसिस पे क्या करना है, डेली इसको वन आवर पढ़ना है। किसी को लग रहा हो वन आवर तो बहुत ज़्यादा है, तो चालीस मिनट पैंतालीस मिनट पढ़ लेना है। वन आवर का मतलब ये है कि वन आवर अगर आप पढ़ने बैठे हो, एक घंटा पढ़ने बैठे हो, तो कंसंट्रेशन होके एक घंटा पढ़ना है। कि हमने प्लान किया है कि मैं अभी एक घंटा पढ़ना चाहता हूँ, तो एक घंटे के लिए सारी चीज़ें भूल जाओ, एक घंटा पढ़ाई में मन लगाओ, मोर देन सफिशियंट है। उसके बाद थोड़ा रेस्ट करो, आधा घंटे पंद्रह मिनट ब्रेक लो, उसके बाद चीज़ों को फिर से स्टार्ट करो। क्लियर है ना? मीन्स मैं क्या बोल रहा हूँ, आज से डेली एक घंटा इसको पढ़ना है, क्योंकि पंद्रह नंबर का weigtage है, इसको लाइटली नहीं ले सकते, और गेट के पेपर में एक एक नंबर इंपॉर्टेंट रहता है। क्लियर है ना? इधर देखो, तो एक घंटा इसको पढ़ना है। उसके बाद यहाँ पे मैथमेटिक्स का अकेले का फिफ्टीन मार्क्स का weigtage है, तो इसको तो चाहे सांस बंद हो जाए इसको नहीं छोड़ना है, ये छोड़ा सब कुछ छूट जाएगा। क्लियर है ना? इधर देखो, इसका मतलब ये हुआ कि डेली जब तक पेपर नहीं हो जाता, till paper till paper date, इसको डेली एक घंटा देना है। डेली क्या करना है, वन आवर देना है। क्यों बोल रहे हैं ऐसा? इधर देखना, विजुअलाइज करना चीज़ों को। अगर डेली एक घंटा पढ़ोगे तो आज से कितने मंथ बचे पेपर के? एट मंथ हैं, आठ महीने बचे। आठ महीने, एट मंथ इंटू एक महीने में कितने दिन होते? तीस दिन होते, थर्टी मान लो ऑन एन एवरेज। तो ये कितना हो गया, टू फोर्टी आवर हो गए आज से लेके पेपर तक, दो सौ चालीस घंटे। अगर मैं दो सौ चालीस घंटे मैथ को पढ़ता हूँ, इधर देखना, विजुअलाइजेशन करना और चीज़ें बड़ी आसान हो जाएंगी अगर इनको थोड़ा सा एक्सप्लोर करके देखो तो। इधर देखो कि दो सौ चालीस घंटे, इसका मतलब इसका जो कोर्स का कंटेंट है इसे कवर कराने में कोर्स पीरियड जो है, कोर्स पीरियड ऑलमोस्ट फिफ्टीन आवर्स का है। पचास घंटे में ख़त्म हो जाएगा। यहाँ पे तो और जल्दी ख़त्म हो जाएगा क्योंकि यहाँ कुछ किसी को लिखना नहीं है, यहाँ पे हम चीज़ें एक्सप्लेन करेंगे, लिखने के लिए टाइम नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे ऑलमोस्ट फोर्टी से फोर्टी फाइव आवर्स में हमारा ये लेक्चर्स क्या हो जाएगा, पूरा कंप्लीट हो जाएगा, ए टू जेड, एक भी टॉपिक नहीं बचेगा। क्या यकीन नहीं आता, क्या फील नहीं हो रहा किसी को कि पैंतालीस घंटे पढ़ने में, सिर्फ पैंतालीस घंटे अगर मैं पढ़ता हूँ तो एक बार ये मैथमेटिक्स कंप्लीट हो रहा है, और अगर मैं इसे दो सौ चालीस घंटे पढ़ूंगा तो कितना हो रहा है, ऑलमोस्ट सिक्स टाइम्स। क्लियर है ना? ऑलमोस्ट सिक्स टाइम्स हमारा मैथमेटिक्स रिवाइज हो जाएगा। लेकिन कब? जब मैं डेली एक घंटा पढ़ता हूँ तब। लेकिन लोग क्या करते हैं, स्टार्टिंग में जब पढ़ाया पढ़ लिया, फिर उसके बाद छोड़ दिया, जैसे ही छोड़ा सब कुछ भूल गए।
फिर उसे स्टार्टिंग से पढ़ना पड़ता है। क्लियर है ना? और फिर से उसमें कुछ कंसेप्ट मिस हो जाते हैं, कुछ कंसेप्ट समझ आते हैं, फिर किसी को याद करने की कोशिश करते हो, किसी को फिर याद करने की कोशिश नहीं करते। क्लियर है इतना? इधर देखो, तो जो चीज़ें बता रहे हैं इसको ऐसे फॉलो करोगे अपने आप तुम्हारा आसान लगने लगेगा पेपर। और तुमको जो चीज़ें टफ लगती हैं, GATE 2021, GATE GATE का पेपर कितना ज़्यादा मुश्किल विषय है, कितना ज़्यादा मुश्किल है, कितना टफ है, उतना ही आसान हो जाएगा। फॉलो तो करो, एक बार फॉलो करके देखो, एक मंथ ये अपना शेड्यूल बनाओ, अपने आप ऑटोमेटिकली शेड्यूल बन जाएगा। क्लियर है? इधर देखो, इस तरह से करना है सबको, इस तरह से करो, सिक्स टाइम्स रिवीजन हो जाएगा। लेकिन जब हम पहली बार पढ़ाएंगे तो पैंतालीस घंटे लगेंगे। क्या किसी को यकीन नहीं होता कि अगर दूसरी बार कोई इंसान उसी चीज़ को पढ़ता है तो क्या उसी समय पढ़, इतने टाइम में पढ़ पाएगा क्या? क्या थोड़ा टाइम कम नहीं लगेगा? थोड़ा टाइम कम लगेगा, हो सकता है तीस घंटे ही लगे। उसके बाद तीसरी बार पढ़ोगे हो सकता है बीस घंटे लगे, चौथी बार पढ़ो हो सकता है पच्चीस घंटे लगे, पांचवी बार पढ़ो हो सकता है बीस घंटे लगे। इसका मतलब ये दो सौ चालीस घंटे आज से अगर आप पढ़ते हो एक एक घंटा करके दिन में, इसका मतलब ये हुआ कि आप कम से कम इस सब्जेक्ट को दस से ज़्यादा बार पढ़ लोगे। और दस से ज़्यादा बार अगर इस सब्जेक्ट पढ़ लिया तो ये टिप्स पे हो जाएगा। एट एनी टाइम कोई भी आपसे कुछ भी पूछे आप तुरंत उसका रिस्पॉन्स दे सकते हो। क्लियर है? क्योंकि डेली टच में हो, चीज़ें मिस नहीं की हमने, एक भी दिन छोड़ा नहीं है, बट पढ़ा जरूर है, लेकिन एक घंटे, और एक घंटे ही सफिशियंट है। बार अगर इसको पाँच घंटे पढ़ने के लिए बोल देते तो लोग तो बेहोश हो जाते, पता नहीं क्या बोल दिया सर ने। क्लियर है ना? तो ऐसा नहीं करना है, प्लान करके पढ़ना है, एक घंटा, एक घंटा, दो घंटा। क्लियर है? उसके बाद का जो टाइम पीरियड है यहाँ पे देना है। इधर देखो, बाकी कितना है हमारे बचते हैं फोर आवर्स। अभी हम बोल रहे हैं सिक्स आवर्स पढ़ना है, ज़्यादा पढ़ने की कोशिश मत करना, सूरमा मत बन जाना एक बार में, जैसे ही सूरमा बनोगे सब कुछ भूल जाएंगे। क्लियर है ना? तो क्योंकि छः घंटे ही पढ़ने हैं और छः घंटे से ज़्यादा पढ़ना नहीं है अभी, जे इस टाइम पीरियड को धीमे धीमे बढ़ाना है ताकि हमारी हैबिट भी बन जाए पढ़ने की, और हम फिर धीमे धीमे इसको क्या करें, इंप्लीमेंट करें। पेपर जैसे ही नज़दीक आए तो जैसे ही दो महीने बचे इसको धीमे धीमे इंक्रीज करके seven hour, eight hour, nine hour, ten hour, eleven hour, ऐसे हम इस टाइम पीरियड को बढ़ाएंगे। कहीं ये कोशिश मत करना कि आज तो सर ने मोटिवेट कर दिया, आज तो मैं बारह घंटे पढ़ के पेपर को आज ही निकाल लूँगा। अगर ऐसा करोगे, एक साथ दो तीन दिन पढ़ोगे, इसका मतलब पढ़ाई से फिर मन हट जाएगा। और ये ह्यूमन टेंडेंसी है, ये सबके साथ होता है, तुम्हारे साथ नहीं हो रहा। क्लियर है ना? इसीलिए बोल रहे हैं पाँच छः घंटे, कोई छः घंटे ज़्यादा लग रहा है पाँच घंटे ही पढ़ो, ज़्यादा नहीं पढ़ना है। बाकी की चीज़ें भी करनी है, जिसको खेलना अच्छा लगता है खेलो, मूवी देखना अच्छा लगता है मूवी देखो, बाकी चीज़ें करनी है, बट पढ़ाई भी साथ साथ करनी है। क्या इतना क्लियर है सबको? अगर ऐसा करो तो इंटरेस्ट भी बना रहेगा, बोरिंग भी नहीं लगेगा, सब कुछ चीज़ें क्या हो जाएंगी, आसान हो जाएंगी। इधर इधर देखो, यहाँ बचे फोर आवर्स, क्लियर है? और ये फोर आवर्स में हमको टेक्निकल सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं। इधर देखो, टेक्निकल सब्जेक्ट, अब बहुत से लोग सोच रहे होंगे सर टेक्निकल सब्जेक्ट तो कितने हैं, ट्वेल्व हैं, ट्वेल्व सब्जेक्ट हैं, तो क्या सब पढ़ने हैं? बिल्कुल नहीं, सब पढ़ भी नहीं सकते। मतलब कहने का कि जो सब्जेक्ट हमारा क्लास में चल रहा है या फिर मैं जो सब्जेक्ट यहाँ डिस्कस करूँगा उसको तो पढ़ना ही है, क्योंकि उस लेक्चर का टाइम भी लगाना है, उसके बाद उसको रिवाइज भी करना है, उसके साथ ही साथ नोट्स बना लेने हैं। क्लियर है ना? वीडियो सबके पास होगा, वीडियो कंसेप्ट समझो, पॉज करो, तुरंत उसे लिख लो। इससे क्या होगा, तुमने समझा, लिखा, तो दोनों चीज़ें एक साथ नहीं हुई, एक एक करके हुई, तो तुम्हारा दो बार वही चीज़ें समझ आ रही हैं, दो बार तुम वही चीज़ें रिवाइज कर ले रहे हो। जो लोग नोट्स नहीं बनाएंगे उनको फिर बाद में प्रॉब्लम आएगी, क्योंकि बार बार वीडियो नहीं देख सकते। क्लियर है ना? तो साथ ही साथ क्या करना है, नोट्स भी बनाने हैं। इधर देखो बारह सब्जेक्ट, उसमें से एक सब्जेक्ट तो वो पढ़नी है जो क्लास में चल रही है उस दौरान, जो भी लेक्चर चल रहा हो। क्लियर है ना? उसके बाद दूसरी सब्जेक्ट को रिवाइज करना है जो पहले हो चुकी है, साथ ही साथ कि जो सब्जेक्ट चल रही है उसे तो नया सीख रहे हो, जो रनिंग सब्जेक्ट है मान के चलो रनिंग सब्जेक्ट इन क्लास, इसमें टाइम क्या लगेगा, ज़्यादा लगेगा, मोर टाइम लगेगा, क्योंकि अभी नया सीख रहे हो, तो यहाँ टाइम ज़्यादा देना है। इस चार घंटे में से हो सकता है यहाँ पे 2.5 से लेके थ्री आवर्स दे दो, कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर है ना? ढाई घंटे से लेके तीन घंटे इसमें दो, क्योंकि इस चीज़ को नया सीख रहे हो तो इसमें समय लगेगा। लेकिन जो पहले सब्जेक्ट पढ़ चुके हो वो तो सीखी हुई है, उसको तो बस रिवाइज करना है। तो इसी के साथ एक और काम करना है कि जो प्रीवियस सब्जेक्ट है जिसमें ऐसा लग रहा हो कि हम भूल चुके हैं, ऐसा लगेगा कैसे कि बैठ के एक बार सोच के देखो कि हमने क्या पढ़ा था। अगर चीज़ें सब तुम्हारे आंखों के सामने विजुअलाइज हो रही है, इसका मतलब तुमको आता है, और जैसे ही तुमको मिस होने लगी चीज़ें, इसका मतलब कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें लैक हो रही हैं, कुछ चीज़ें भूल रहे हैं, इसीलिए उसको भी रिवाइज करना क्या जरूरी है। तो जो प्रीवियस सब्जेक्ट है उसके लिए रिवीजन के लिए क्या दो, समय दो। रिवीजन के लिए क्या दो, वन आवर दो। इस तरह करोगे तो यकीन मानो ये वाला पोर्शन बहुत ज़्यादा आसान लगने लगेगा। हर किसी को क्या होगा, बड़ा ही अच्छे से इस पर क्या मिलेगा, हमको कॉन्फिडेंस मिलेगा कि हाँ अब हम इसको बड़ी आराम से कर सकते हैं। क्लियर है ना? लेकिन ये एक दो महीने खेल नहीं है, ये गेट का पेपर है और यहाँ पे हमारा टारगेट है 80 प्लस का। क्या टारगेट है? टारगेट हमारा है 80 प्लस अचीव करना है किसी भी तरह, टारगेट 80 प्लस का। क्लियर है ना? 80 प्लस टारगेट बनाने के लिए मैं जो चीज़ें बता रहा हूँ इसे फॉलो करो और तुमको यकीन नहीं होगा कि एक दिन जिस दिन पेपर आएगा उसी दिन तुमको खुद कॉन्फिडेंस होगा कि हाँ मैं 80 या 90 प्लस अटेम्प्ट करके आऊँगा और विद एक्यूरेसी के साथ अटेम्प्ट करके आऊँगा। क्लियर है ना? अब ये चीज़ें तो हमने बता दी कैसे पढ़ना है। अब पढ़ना क्या है, और क्या वही पढ़ने से काम चलेगा? ये क्वेश्चन बड़ा आता है लोगों के, सर हमने वो क्वेश्चन तो कर लिए, अब क्या करें, अब तो समझ ही कुछ नहीं आ रहा कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हमने कर लिए, अब हम क्या करें। तो इसके लिए जो भी सब्जेक्ट चल रहा है, सबसे पहले सब्जेक्ट के क्लास नोट्स को अच्छे से समझो, अच्छे से उन्हें फॉलो करो। समझ आ रहा है ना? क्लास नोट्स पढ़ो, अच्छे से थ्योरी पढ़ो, उसके बाद साथ ही साथ उसी टॉपिक के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाओ। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाओगे तो अगर अच्छे से क्लास में कंसेप्ट समझें तो हंड्रेड वन परसेंट सेवेंटी से लेके एट्टी परसेंट तक क्वेश्चन खुद सॉल्व करोगे। जिसने अच्छे से कंसेप्ट समझे हैं सत्तर अस्सी परसेंट अपने आप सॉल्व करेगा। डाउट आएंगे टेन फिफ्टीन ट्वेंटी परसेंट क्वेश्चंस में, कोई दिक्कत नहीं है। वो डाउट्स को फिर से समझो, हो सकता है वो सॉल्यूशन देख के तुमको पता चल जाए, हो सकता है तुम किसी से पूछो तो तुम्हें पता चल जाए कि हाँ इसमें ऐसे सोचना था, हमने थोड़ा सा ऐसे नहीं सोचा। तो इस तरह से क्वेश्चंस प्रैक्टिस करोगे तो चीज़ें क्या होंगी, आसान होंगी। लेकिन जैसे ही एक बार तुमने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन लगा लिए, कंसेप्ट भी पढ़ लिए, अब बोलोगे अब क्या पढ़ें सर, उसी चीज़ को फिर बार बार पढ़ो, क्योंकि बार बार पढ़ोगे तो वो चीज़ें याद होंगी। एक बार पढ़ने से तो सिर्फ रीड होता है, और एक बार पढ़ने से क्या सब कुछ याद हो जाता है क्या? लोग एक बार में न्यूज़पेपर पढ़ देते हैं दिन में, क्या पूरा न्यूज़पेपर याद हो जाता है? नहीं होता। इसी चीज़ को क्या करो, विजुअलाइज करो कि हाँ हमको यहाँ पे हर चीज़ क्या है याद होनी चाहिए, तो इसको बार बार पढ़ना है। सब्जेक्ट क्या करो, क्लास नोट्स को फॉलो करो, उनको पढ़ो, उसके बाद क्वेश्चंस पे अप्रोच लगाओ, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पे अप्रोच लगाओ, और जैसे ही प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हो जाएं, अब दोबारा फिर करने हैं, फिर दोबारा करने हैं तो क्या सारे क्वेश्चन करने? नहीं करने। इधर देखना, दोबारा में सारे क्वेश्चन नहीं करने। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का रिवीजन कैसे करना है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस रिवीजन, कि जब पहली बार हम क्वेश्चन कर रहे हों तो जो क्वेश्चन हमसे नहीं हुए, जो क्वेश्चन नहीं हुए या कुछ क्वेश्चन गलत हुए, उन पे क्या करो, मार्क स्टार, टिक लगा दो, स्टार मार्क कर दो। स्टार मार्क करोगे इसका मतलब ये हुआ कि अब मुझको इसका एक बार और रिवीजन करना है, क्योंकि ये क्वेश्चन हमसे पहले हुआ नहीं। जो क्वेश्चन हो चुके हैं वो तो दोबारा में भी कर लो, कोई दिक्कत नहीं। थ्योरी पढ़ोगे, नोट्स पढ़ोगे, उसके बाद वो क्वेश्चन तो बड़े आराम से हो जाएंगे, वो आसान क्वेश्चन है। जिस जो क्वेश्चन नहीं हुए उन पर स्टार मार्क करो, क्योंकि दोबारा जब हम करने जाएँ तो खाली स्टार मार्क क्वेश्चन करने। हो सकता है एक चैप्टर में अगर मान के चलो सौ क्वेश्चन है, सौ में से अस्सी क्वेश्चन तुमने कर लिए, बीस क्वेश्चन हुए नहीं या फिर गलत हो गए, तो उनको हमने स्टार मार्क किया, और जैसे स्टार मार्क किया तो अब हमको ये करना है स्टार मार्क वाला। अगली बार जो रिवीजन करेंगे इसका करेंगे, बाकी के क्वेश्चन को वैसे ही रीड करेंगे कि हाँ रीड करते ही तुम्हें पता चल जाएगा हाँ इसके कंसेप्ट मुझे आते हैं, ये तो हो जाएगा। क्लियर है? क्यों ऐसा कर रहे हैं? क्योंकि हमको टाइम भी कम लगाना है और चीज़ों को बार बार क्या करना है, देखते रहना है, बार बार चीज़ों को विजुअलाइज करते रहना है ताकि हमारे दिमाग में क्या रहे, फिट रहे। क्लियर है? जैसे स्टार मार्क को दोबारा करोगे तो हो सकता है उस बीस में से फिर से तुमसे क्वेश्चन होना, दस क्वेश्चन फिर से फंस गए, दस पाँच क्वेश्चन फिर से हमने कर लिए, तो दोबारा से फिर क्या करो, अगेन अगेन क्या करो, जो क्वेश्चन फिर नहीं हुए उसी के आगे एक और स्टार मार्क कर दो, तो दो स्टार हो जाएंगे, और दो स्टार हो जाएंगे इसका मतलब इसका दोबारा रिवीजन करना है। ऐसे ही एंड सो ऑन हमको करते रहना है। क्लियर है ना? और इस तरह से करोगे तो previous year question plus theory concept अभी इतना ही फॉलो करना है। जैसे ये फॉलो हो जाए उसके बाद हम क्लास में डिस्कस करेंगे अब क्या करना है। उसके बाद हमको एग्ज़ाम का माहौल फील करना है, एग्ज़ाम के एनवायरनमेंट में हमको प्रिपरेशन करनी है। अभी तो ये रूम पे कर रहे हैं, आराम से कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ज़्यादा स्ट्रेस नहीं लेना है। पहले जितना ज़्यादा स्ट्रेस लोगे उतना ही माइंड क्या करेगा, कम काम करेगा। इसीलिए फ्री माइंड पढ़ना है, खुश होकर पढ़ना है, कोई टेंशन नहीं लेनी है। सारी चीज़ें क्या हो जाएंगी, बहुत आसान हो जाएंगी। जो चीज़ मैं बता रहा हूँ उसको फॉलो करते रहो, तुमको ये पेपर बहुत आसान लगने लगेगा और ये कॉन्फिडेंस आ जाएगा मैं यहाँ सेवेंटी प्लस, एट्टी प्लस, इवन नाइन्टी भी मैं कोशिश करूँगा लाने के लिए। बट करना तुमको पड़ेगा, हम सिर्फ यहाँ पे क्या कर सकते हैं, गाइड कर सकते हैं। इतना क्लियर है? दूसरी चीज़, यहाँ तक सबको क्लियर है? अब आज का सेशन में हमने क्या किया है, ये डिस्कस किया है कि किस तरह पढ़ना है, गेट को कैसे टारगेट बनाना है। बाकी का अगर किसी को कोई एग्जाम के लिए और भी प्रिपरेशन कर रहा हो, SSC JE कर रहा हो, उनके लिए हमारे पास शॉर्ट तरीके हैं कि कितने कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स कैसे स्कोर करने हैं। अभी यूपी पीसीएस का एग्जाम होने वाला है, किसी ने फॉर्म भरा हो, उसके लिए भी मैं एक दिन लेक्चर लेके आऊँगा, एक दिन इसके लिए भी प्लानिंग करूँगा किस तरह से पढ़ना है, क्योंकि वहाँ सिलेबस बड़ा वास्ट है, वहाँ जीके भी पढ़नी है, तो जीके वीके को कैसे पढ़ना है, कम समय में कैसे हमको ज़्यादा स्कोर करना है। क्लियर है ना? तो आज के सेशन में किसी को कोई दिक्कत नहीं होगी। फिर भी किसी को कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में अपना एक बार कमेंट छोड़ दें कि सर मुझको ऐसे ये समझ नहीं आ रहा है, आगे की क्या प्लानिंग है, और भी कोई भी डाउट हो किसी से रिलेटेड एक बार आप कमेंट कर दें। अभी लाइव क्लासेज नहीं अरेंज हो पा रही कि मैं कोशिश करूंगा जल्दी से जल्दी मैं लाइव क्लासेज स्टार्ट करूं ताकि हम इंटरेक्ट कर सकें क्लास के दौरान ही। क्लियर है ना? अभी ये फॉलो करो। और सब्जेक्ट हमारे क्या है, नेक्स्ट सेशन से मैं सब्जेक्ट स्टार्ट करूंगा, दो सब्जेक्ट पढ़ाऊंगा पैरेलली, एक इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स और दूसरा स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल। क्लियर है ना? तो किसी को टेंशन नहीं लेनी क्योंकि इन दोनों का weigtage भी बहुत ज़्यादा है, इसीलिए मैं इन दोनों को पहले स्टार्ट कर रहा हूँ। मैं उन सब्जेक्ट को पहले पढ़ाऊंगा जिनके weigtage क्या है, अच्छे खासे हैं। क्लियर है ना? इतना क्लियर सबको? तो बाकी सबको क्लियर है, किसी को कोई डाउट नहीं है तो इस चैनल को क्या करो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, सब्सक्राइब करो, लाइक करो। अगर पसंद आया है तो अपने फ्रेंड्स में क्या करो, इसको शेयर करो ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि जितने ज़्यादा लोगों को ये क्या होगा, बेनिफिट होगा, उतना ही फ़ायदा रहेगा और हमको भी मोटिवेशन मिलेगा। जितने ज़्यादा लोग इसको क्या करेंगे, देखेंगे, हमको मोटिवेशन मिलेगा तो मैं यहाँ पे अपनी पूरी एनर्जी लगा दूंगा आपके एग्जाम को क्लियर कराने के लिए। क्या इतना क्लियर सबको? तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। बाकी का कल से हम स्टार्ट करेंगे अपना सेशन, अपनी क्लासेस, और कंटिन्यू क्लासेस चलेंगी, किसी को कोई दिक्कत नहीं आएगी। क्लियर है इतना? तो आज के लिए इतना ही बहुत है। Thank you so much. और पढ़ते रहो, हंसते रहो, मुस्कुराते रहो और घर में रहो और पढ़ाई पे ज़्यादा ध्यान दो। क्लियर है ना? Thank you.